Hello prince and princess, welcome in a fresh morning. Souls.desire के और एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आ गए हैं हम एक नए वीडियो में, जिसमें हम घर में लड़ाई करना चाहिए या नहीं, इसके बारे में चर्चा करेंगे। अक्सर हर एक घर में लड़ाइयाँ होती ही है और इसके बुरे प्रभाव भी दिखने को मिलते हैं, परंतु फिर भी लोग लड़ाई ही करेंगे, झगड़ा ही करेंगे। झगड़ा करने में कुछ रखा ही नहीं है। इससे रिश्ते सुलझते नहीं, उलझते जाते हैं। रिश्तों में कॉम्प्लिकेशंस आ जाती है। जो पुरुष होते हैं वे ऑफिस के सारा टेंशन लेकर घर आते हैं, हम घर आते ही शुरू हो जाते हैं। उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए। ऑफिस का काम ऑफिस और घर का काम घर। यदि आप झगड़ा करेंगे तो घर में बच्चे भी रहेंगे, उन्हें क्या सीख देंगे? वे भी आगे जाकर आपके ही प्रकार आपसे भी झगड़ा करेंगे और जो आएंगे उनसे भी झगड़ा करेंगे। और महिलाएं घर का काम करके इरिटेट हो जाती हैं या फिर टीवी सीरियल से देख देख के सीख के खुद झगड़ा करने लगती हैं। घर में कलेश करना किसी भी प्रकार से आपके हित में नहीं है। इससे जिस आप झगड़ा करेंगे तो आपको भी टेंशन होगा और जो सामने वाला है उसको भी टेंशन होगा। इसके बुरे नतीजे आपके बच्चों को भी झेलना पड़ सकता है। कई बार ऐसा होता है कि पति पत्नी आपस में लड़ते हैं और सारा गुस्सा बच्चे पर निकाल देते हैं। बच्चा भी आपसे यही सीखेगा और जब आप बूढ़े हो जाएंगे तो आपके साथ भी वही बर्ताव करेगा और आपको अनाथ आश्रम में डाल देगा, या फिर आपके घर जो बहू आएगी उसे भी वही प्रकार की परिस्थितियां झेलनी पड़ी होंगी जिससे वे आपसे झगड़ा करेंगे और आपको अनाथ आश्रम भेजने की जिद करेंगे। आज का आपका किया हुआ झगड़ा फ्यूचर में जाकर आपको नुकसान पहुंचाएगा। और कहा भी तो जाता है, जैसा आप करते हैं आपको वैसा ही मिलता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि झगड़ा करना गलत है, झगड़ा करना चाहिए, पर यदि इससे रिश्तों में मिठास आए, नोक झोंक होनी चाहिए, इससे रिश्ते में प्यार ज़्यादा गहरा होता है। यदि आपका बेटा खाना नहीं खा रहा है या आपके पति खाना नहीं खा रहे तो आप उससे झगड़ा कर सकते हैं, उससे रूठ सकते हैं, इससे रिश्तों में मिठास आती है। आजकल ऐसे झगड़े देखने को ही नहीं मिलते। ये झगड़े ऐसा लगता है कि कई साल पहले लुप्त हो चुके हैं। आजकल घर में झगड़ा होता है और जिसका बहुत बुरा नतीजा होता है। रोग कभी-कभी तो ऐसा होता है कि लोग एक दूसरे पर झाड़ू, सब्जी, बर्तन फेंक देते हैं और एक दूसरे को अपशब्द बोलने लगते हैं। ऐसा हमें बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जहाँ प्रेम है वहीं भगवान का निवास है। आप अगर घर में कलेश करेंगे, झगड़ा करेंगे तो आपका घर में भगवान का वास होगा ही नहीं और ना ही आपके घर में पैसा आने का स्रोत बढ़ेगा। अगर आप एक दूसरे से प्रेम से रहते हैं तो मिलजुल कर रहते हैं तो आपस में भाईचारा रहेगी, आपस में प्रेम रहेगा तो कभी आपकी मदद करेंगे। परंतु अगर आप झगड़ेंगे तो फ्यूचर में अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगा तो वो आपकी मदद करेगा ही नहीं, जबकि वो तो यही चाहेगा कि आपको भगवान ढेर सारा प्रॉब्लम दे। जबकि अगर आप प्यार से रहेंगे तो आपके सुख दुख में वो आपके साथ रहेगा, दुख में आपकी मदद करेगा, सुख में भी आपके साथ बराबर का हिस्सेदारी रखेगा।
घरेलू हिंसा महाभारत जैसे युद्ध को जन्म दे सकता है। महाभारत का युद्ध घरेलू हिंसा का ही परिणाम था। इस युद्ध में लगभग दुनिया के हर एक राजा ने भाग लिया था। इसका परिणाम भी कुछ नहीं निकला। कौरवों का पूरा वंश खत्म हो गया। लगभग पांडवों का भी पूरा वंश खत्म ही होने वाला था, परंतु श्री कृष्ण ने पांडवों के वंश को बचा लिया। जब भारत में राजाओं का शासन था, तब भी घरेलू हिंसा के कारण ही अंग्रेज भारत पर कब्जा कर सके। वो कहते हैं ना, घर का भेदी लंका ढाए, वही हालत है। झगड़ा करो तो जिससे किसी का भलाई हो। जैसे कि आप पिता हैं, आप बच्चे को डांटते हैं, उसे सिखाते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। किसी को डांटना, मारना झगड़ा ही तो हुआ, परंतु वह एक तरफा झगड़ा हुआ। इस झगड़े से बच्चे को सीख मिल रही। एक पिता द्वारा बच्चे को ज्ञान देने का यह तरीका है। इसे हम झगड़ा नहीं करेंगे। अगर इसे हम झगड़ा कहते हैं तो इसी झगड़ा घर घर में होनी चाहिए। मान लिया कि आप बीमार हैं, आप दवाइयाँ नहीं ले रहे हैं, तो आपके जो बच्चे हैं या फिर बीवी हैं आपको डांट रहे हैं, आपको डांट रहे हैं कि आपको दवाइयाँ खाना चाहिए। ये झगड़ा ही हुआ, परंतु इससे प्यार बढ़ता है, इससे आपकी उसके प्रति केयर दिख रहा है, परवाह दिख रहा है कि हाँ वो मेरी परवाह करती है, इसलिए मुझे दवाई खाने के लिए कह रही है। ऐसे झगड़े करो ना यार, ऐसे झगड़े तो आजकल लुप्त ही हो गए हैं। आजकल कैसे झगड़े होते हैं, कोई गाली गलौज कर रहा है, किसी को दे मार रहा है, किसी को झाड़ू फेंक रहा है, कभी बोल रहा है मैं घर छोड़ के चला जाऊंगा। ऐसे झगड़ों में कुछ रखा हुआ ही नहीं है। और एक बात, यदि आप झगड़ा करते हैं तो ये मत सोचिए कि आप मजबूत हैं, हम झगड़ा कर रहे हैं। समय का चक्र घूमता रहता है। एक दिन आप कमज़ोर होंगे और आपके सामने वाला मजबूत होगा और वो आपको सुनाएगा, तब आप क्या करेंगे? अभी तो आप झगड़ा कर रहे हैं, आप ताकतवर हैं, लेकिन जब आप कमज़ोर रहेंगे तो क्या करेंगे? घरेलू हिंसा किसी भी प्रकार से आपके हित में नहीं है, अतः इसे बिल्कुल ही त्याग दें। आशा करता हूँ कि आप आज के बाद घर में हिंसा नहीं करेंगे। इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं अपने नए वीडियो में नए बातों के साथ। तब तक के लिए Jai hind.